IPL 2021 में आज आरसीबी और केकेआर के बीच एलिमिनेटर मैच खेला जा रहा है। आरसीबी के कप्तान विराट कोहली ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया है। अब देखना दिलचस्प होगा, आरसीबी की टीम कुल कितने रनों का स्कोर खड़ा करने में कामयाब होगी। आपको बता दें कि दोनों टीमों के पास एक से बढ़कर एक दिग्गज गेंदबाज और बल्लेबाज है। बात करें आरसीबी की टीम की तो इस टीम में विराट कोहली और देवदत्त पडिक्कल जैसे धाकड़ सलामी बल्लेबाज हैं, जो पारी के शुरुआत में ही केकेआर के गेंदबाजों पर दबाव बना सकते हैं। इसके अलावा बात करें आरसीबी के मध्य क्रम बल्लेबाजी की तो एबी डिविलियर्स और ग्लेन मैक्सवेल जैसे विश्व चैंपियन बल्लेबाज हैं, जो मैदान पर टिक गए तो अकेले ही केकेआर की पूरी टीम पर भारी पड़ेंगे। क्रिकेट विशेषज्ञों की माने तो इस मैच में स्टार बल्लेबाज ग्लेन मैक्सवेल और एबी डिविलियर्स की तूफानी बल्लेबाजी के दम पर आरसीबी की टीम केकेआर को धूल चटा देगी। आरसीबी के फैंस की तरफ़ से दावा किया जा रहा है कि एबी डिविलियर्स और ग्लेन मैक्सवेल का बल्ला चल गया तो आरसीबी की टीम 300 रनों का विशाल टारगेट खड़ा कर सकती है। हालाँकि देखा जाए तो भले ही केकेआर के मुकाबले आरसीबी की टीम को जीत का प्रबल दावेदार माना जा रहा है, लेकिन केकेआर को हल्के में लेना आरसीबी के कप्तान विराट कोहली के लिए भारी पड़ सकता है। जी हाँ, आपको बता दें कि केकेआर के पास भी कई ऐसे दिग्गज बल्लेबाज हैं जो अकेले दम पर अपनी टीम को जीत दिलाने की क्षमता रखते हैं। दरअसल केकेआर की टीम के स्टार बल्लेबाज आंद्रे रसेल चोट से जूझ रहे हैं। इस एलिमिनेटर मुकाबले में केकेआर की टीम को आंद्रे रसेल जैसे दिग्गज बल्लेबाज की कमी बहुत खलेगी, लेकिन इसके बावजूद माना जा रहा है कि केकेआर की तरफ़ से शुभमन गिल, वेंकटेश अय्यर, राहुल त्रिपाठी और दिनेश कार्तिक जैसे दिग्गज बल्लेबाज आरसीबी की टीम को मुंहतोड़ जवाब देने की क्षमता रखते हैं।